आज की भागदोड वाले जिंदगी में कॉमनली सबको सूजन का प्रॉब्लेम है अंटी इंप्लामेटरी वाले इतने इतने डिसीजेस होते हैं कुछ न कुछ परमेवन सर्दी भी हुई तो टॉंसिल पे सूजन आ जाती है तो यह सभी सूजन कम करने के लिए प्राकृतिक सोरुप में बहुत सारे प्लैंट्स आफलेबल है उसमें से तुलसी एक पवित्र पोधाय में तुलसी बहुत अच्छी काम करती है तो इसे एंटियोक्सडेंट भी है आपको इम्मुनिटी भी बढ़ा देंगी वाइरल से भी लड़ेगी और साथ में इंफ्रमेशन कम करते हैं ग्लास या एक कप पाने लेके उसमें दस तुलसी के पत्ते डालके अगर उभालके गरम गरम पाने पिए तो आपकी सूजन कम होती है दुसरा गोल्डन हर्ब मिस गोल्डन फूड है वो है हल्दी हल्दी बहुत अच्छी अंटियोक्त इंफ्लमेटरी है इस बोड़ी में कहां पर भी स्वेलिंग है तो अगर गोल्डन मिल्क लिए या गोल्डन हल्दी थोड़ा सा डालकर गरम पाने एक कप करके पिए उसमें थोड़ा सा अद्रग डालकर पिए तो बहुत अच्छी तरह से सूजन कम होती है रात में सूते समय पे भी हल्दी का दूद अगर लिए तो आपके इवन टॉण से भी कम होते बहुत सारे बोड़ी होता है सूजनाने से कुछ मार लगा है सूजनाय तो उसके लिए भी हल्दी बहुत गुनकारी है हल्दी का पानी गरम करके ले सकते हो या फिर दूद में अच्छा इंफ्लमीशन कम करने के लिए तो अगर सूजन है वह भी कम करने के लिए अद्रक बहुत अच्छा काम करती है अद्रक की चाय पी सकते हो अद्रक अदूद करके पी सकते हो गरम पानी में सोंठ या अद्रक डाल के गरम पानी करके थो वो भी पानी आप सीब सीब करके पी सकते हो बोड़ी पेंग कम होता इंफ्लमेशन कम होते है ये तीन हाफ एकदम बेस्ट है इंफ्लेमिशन कम करने के लिए